जैसे चाइना का belt and road initiative है जिसमें physically world को connect करने के लिए infrastructure बनाया जा रहा है उसी तरीके से digital silk road भी है जो digitally world को connect करने का काम कर रहा है यहां आप इसका map देख सकते हैं इसमें जो यह red line है वो optical fiber कैसे बिचाया गया है world को digitally connect करने के लिए इस चीज को show कर रहा है यहां digital silk road यूरोप एसिया और अफरीका को connect कर रहा है जो यह blue line है वो पाकिस्तान में जो optical fiber बिचाया जा रहा है उसका graph है और जो यह optical fiber बिचाया जा रहा है इस project का नाम रखा गया है peace project आपको इसको ध्यान रखना होगा जैसे BRI Belt and Road Initiative का पाकिस्तान में project चल रहा है CPAC यानि चाइना पाकिस्तान economic corridor उसी के respective में digital silk road का चल रहा है peace project peace यानि पाकिस्तान East Africa connecting Europe और अब आप यहाँ पर पाकिस्तान के Tribune newspaper में इस project की detail पढ़ सकते हैं मार्च में इस काम को शुरू होना है और यहाँ पर पाकिस्तान ने इसकी approval भी अभी recently दी है यह Arabian Sea से शुरू होकर रावल पिंडी से होते हुए जो main important port cities हैं जैसे की कराची ग्वादर इसको cover करेगा और चाइना के Sinjiang region तक जाएगा Sinjiang region वही जहाँ पर उईगुर Muslims का एक तरीके से दमन हो रहा है दोस्तो चाइना ने Digital Silk Road Initiative 2015 में शुरू किया था और यहाँ पर यह चाइना की एक अलग ही debt trap strategy है जैसे O.B.O.R. एक debt trap strategy है उसी तरीके से यह भी एक debt trap strategy है यहाँ पर चाइना इस initiative के अंडर में कहता है कि हम जो countries है उनको इस तरीके की assistance provide कराना चाहते हैं हम उनकी help करना चाहते हैं telecommunication networks establish करने में artificial intelligence capabilities को develop करने में cloud computing को promote करने में e-commerce को promote करने में mobile payment system बनाने में ताकि different countries एक जगाई कठी हो करके एक तरीके से digital payment transaction कर सके इसके अलावा surveillance technology develop करने में और smart cities को बनाने में लेकिन दोस्तों यहाँ पर देखिए debt trap strategy में इन countries को फसाने के अलावा यहाँ पर चाइना का एक काफी important strategic interest है और वो है जासूसी करना अपने stakeholders पर और दोस्तों फिर चाइना उसी data का use करेगा उस country के खिलाफ या अपने personal interest के लिए और यहाँ पर personal interest को fulfill करने में वो किसी country के rights क्या है उसको भी ध्यान नहीं रखेगा यहाँ पर चाइना किस तरीके से intellectual property rights को चुरा लेता है अमेरिका की और बाद में अमेरिका को किस तरीके से challenge कर रहा है यह बात किसी से छुपी नहीं है उसी तरीके से stakeholder country में क्या-क्या अच्छा हो रहा है और किस तरीके से हो रहा है उसको चुरा करके यह अपने फाइदे के लिए इस्तेमाल करेगा यहाँ पर चाइना काफी successful रहा है इस project को ले करके digital silk road related investment अब तक 16 countries में होने वाली है और इसके agreement sign हो चुके है और यह countries दोस्तो अफरीका, यूरोप, मिडल इस्ट, लेटिन अमेरिका और इवन एसिया तक में है अब देखना यह है कि जो debt trap strategy है चाइना की उसमें already काफी सारी countries फंस चुकी है और अपना काफी कुछ गवा चुकी है और यहाँ पर फिर भी वो क्या step लेती है इस important project को ले करके फिलाल अगर मैं बात करूँ पाकिस्तान की तो पाकिस्तान ने तो इसके लिए approval दे ही दिया है और यह approval जब दिया है जब यह already पाकिस्तान declare कर चुका है कि उसके पास CPAC loan की payment करने के लिए पैसा नहीं है यानि एक loan की payment करने के लिए पैसा है नहीं और दूसरा loan लेने क को ही बेच दिया है चाइना को तो इसके बारे में तो हम ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते लेकिन यहां पर अब सवाल यह उठता है कि इंडिया क्या करे तो देखिए दोस्तों यहां पर इंडिया के लिए security concerns बिल्कुल है और यहां पर हमारे लिए एक आगे बहुत आगे बहुत